Hello, welcome to dark night tarot. तो आज मैं जिस टॉपिक पर रीडिंग कर रही हूँ वो है WHAT's GOING ON BETWEEN you and your romantic interest। ठीक है, आपके और आपके ROMANTIC INTEREST के बीच क्या चल रहा है। लेट्स सी, देखते हैं WHAT's GOING ON, आप और आपके पार्टनर के बीच क्या चल रहा है। दोनों की तरफ से देखेंगे आपके और आपके पर्सन के बीच क्या है। वीडियो को लाइक कर दिया करें, इससे मुझे सपोर्ट मिलती है। मेरी सारी रीडिंग टाइमलेस होती है, जब भी आपके सामने आपसे रेजोनेट कर सकती है। मैं किसी भी स्पेसिफिक जेंडर की रीडिंग नहीं करती। अगर आप लड़के हैं तो इसे अपने तरीके से देखें और अगर आप लड़की हैं तो इसे अपने तरीके से देखें। आप, आपके और आपके पर्सन के बीच क्या चल रहा है, WHAT's GOING ON BETWEEN you and your romantic interest, आपके और आपके पर्सन ऑफ इंटरेस्ट के बीच क्या चल रहा है। इस रिलेशनशिप में क्या हो रहा है। एस ऑफ पेंटिकल, कुछ ख़त्म हो चुका है, एक न्यू बिगनिंग की, जैसे एक, एक न्यू स्टार्ट, एक न्यू बिगनिंग यहाँ पर इस रिलेशनशिप में नज़र आ रही है। एक न्यू, एक न्यू एक ऑफर क्रिएट हो रही है, मतलब कि एक न्यू बिगनिंग का स्टार्ट है इस रिलेशनशिप में। इस रिलेशनशिप में क्या हो रहा है। हम्म, डिवाइन की तरफ से यहाँ पर आप लोगों को एक चांस है, इस रिश्ते में एक न्यू बिगनिंग हो सकती है। ठीक है, आप दोनों के बीच ऐसा चल रहा है, आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा इमोशनल लॉस में नज़र आ रहे हैं। ठीक है, आपके पर्सन को ऐसा लग रहा है कुछ नहीं बचा, लेकिन यहाँ पे टू कप्स हैं और डिवाइन एक रिलेशनशिप में आप दोनों को एक चांस देना चाहते हैं। ठीक है, एक न्यू स्टार्ट का, एक न्यू बिगनिंग का। बिल्कुल यहाँ पर आप लोग के बीच कम्युनिकेशन नहीं है। अगर कम्युनिकेशन हो जाती है, आप लोग एक दूसरे को मिस कर रहे हैं, एक दूसरे से बात करना चाहते हैं। अगर यहाँ पर आप लोग एक दूसरे से कम्युनिकेट कर लेते हैं, बात कर लेते हैं, आपके पर्सन को अपनी गलतियों का एहसास है, ठीक है, रियलाइजेशन है आपके पर्सन ने जो किया, लेकिन यहाँ पे डिवाइन इस रिश्ते को एक और मौका दे रहे हैं। ठीक है, आप लोगों के, आपके और आपके पर्सन के बीच चल रहा है एक, मतलब कि एक और मौका डिवाइन यहाँ पर इस, मौ-, इस ऑप्शन को, इस मौके को आप मैनिफेस्ट कर सकते हैं, खुद क्रिएट कर सकते हैं। आप और आपके पर्सन मिलकर कैसे अपनी हीलिंग को कंप्लीट करें, पास्ट की नेगेटिविटी से बाहर आएँ। अब एक न्यू बिगनिंग मैनिफेस्ट हो सकती है। ठीक है, अब ये पर्सन नया भी हो सकता है किसी के लिए और किसी के लिए पुराना भी हो सकता है। मतलब कि ऐसा हो सकता है यहाँ पर आप अपने रोमांटिक लाइफ से थक चुके हैं, हार चुके हैं, आपको लगता है अब कभी भी आपको वो प्यार, वो लव, वो केयर आपके नसीब में ही नहीं है, लेकिन यहाँ पर पीछे आपके न्यू बिगनिंग मैनिफेस्ट हो रही है, एक न्यू ऑफर क्रिएट हो रहा है आपकी लाइफ में। यहाँ पे दो तरीके की एनर्जीज निकल कर आ रही हैं। जो न्यू लव ढूंढ रहे हैं वो अपनी लाइफ में कुछ बच, बचा है वो देख ही नहीं पा रहे, वो रोमांटिक लाइफ से इतने डिसहार्ट हो चुके हैं, उनकी लाइफ में डिवाइन एक ऑफर क्रिएट कर रहे हैं। कोई पर्सन आपकी लाइफ में ज़रूर आ रहा है, एक न्यू पर्सन हो सकता है, ठीक है, जो न्यू पर्सन आपकी लाइफ में इंटरेस्ट ले रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं आप आ, आज तक एक पास्ट रिलेशनशिप को सोचते रहते हैं, पास्ट कनेक्शन को सोचते रहते हैं। आपकी लाइफ में और भी लोग हैं जो इंटरेस्ट लेना चाह रहे हैं।
मतलब कि एक न्यू ऑफर क्रिएट हो रहा है। अगर आप पास्ट को बिल्कुल नहीं देखना चाहते, आप पास्ट की तरफ बिल्कुल नहीं जाना चाहते, आपकी लाइफ में ऑप्शंस हैं, आपकी ज़िंदगी में ऑप्शंस क्रिएट हो रहे हैं, लेकिन आप इतने हर्ट हो चुके हैं, इतने डिसहार्ट हो चुके हैं, जो भी आपने फेस करा है, आपको लगता ही नहीं है कि आपको रोमांटिक लाइफ में कुछ पीस मिलेगा या रिलेशनशिप अच्छा आ, देखने को मिलेगा या आप अच्छे रिश्ते को अपनी लाइफ में आ, मतलब कि एक्सपीरियंस कर पाएंगे, ठीक है। मतलब कि कुछ ना कुछ मैनिफेस्ट हो रहा है अगर आप अपनी सैड, अपनी एक नेगेटिविटी एनर्जी से निकल सकें तो। यहाँ पे जो लोग पास्ट का वेट कर रहे हैं, आपके पर्सन भी वेट कर रहे हैं, मतलब कि आपके आपको मिस कर रहे हैं, एक रियलाइजेशन का फेस आपके पार्टनर के ऊपर गुजर रहा है, लेकिन वो होप नहीं यहाँ पर देख पा रहे, जैसे कि आप भी होप नहीं देख पा रहे, आप भी इमोशनली डिसहार्ट हो चुके हैं बहुत ज़्यादा, ठीक है। हम्म, आप अपने आप को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा आपकी एनर्जी ऐसी है, आप अपने आप को, अपने हार्ट चक्र को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, हर किसी से प्रोटेक्ट कर रहे हैं। न्यू ऑफर्स भी आपकी लाइफ में है। पास्ट पर्सन तो बहुत अपसेट है, डिसहार्ट है, क्योंकि उसने बहुत कुछ गलत कर दिया है, लेकिन आप अपने लाइफ, अपनी इस टाइम फ्रेम पे आप न्यू ऑफर्स से भी अपने आप को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, न्यू लव लाइफ से भी अपने आप को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। आपकी लाइफ में लोग हैं जो इंटरेस्ट ले रहे हैं आपकी तरफ, लोग हैं जो आपकी तरफ एक्शन ले रहे हैं, जो आपकी तरफ आना चाहते हैं, लेकिन आप बार बार पास्ट के फ्लैशबैक में चले जाते हैं। आपने चेस करा, आपने किस तरीके से रिलेशनशिप को चलाना चाहा और आपको एट द एंड क्या मिला। आप हमेशा मतलब कि आप पास वाले कनेक्शन से आगे बढ़ना चाह रहे हैं, आगे बढ़ चुके हैं, फिजिकली आप उधर नहीं हैं, फिजिकली आप उस पर्सन को चेज नहीं कर रहे, लेकिन बैक ऑफ द माइंड आपके एक फ्लैशबैक, एक नेगेटिव डिसआर्ट चीज़ें हैं, एक जो मेमोरीज हैं बहुत ज़्यादा हर्टफुल मेमोरीज हैं आपकी लाइफ में। अभी जो आप लोग के बीच चल रहा है, एक मतलब कि आपके पर्सन कहीं ना कहीं एक, एक, एक ऐसा टाइम है वो रियलाइज़ कर रहे हैं सिचुएशन को, रियलाइजेशन का फेस है, लेकिन जैसे आप एक स्ट्रेंथ गैदर करके उस चीज़ से बहुत जल्दी बाहर नहीं आ पा रहे, ऐसे ही आपके पर्सन नहीं आ पा रहे। आपके पार्टनर को अपॉर्चुनिटी दी जा रही है, अगर यही रिश्ता चाहिए तो उसको आप दोबारा री रीबर्थ की तरफ ले जा सकते हो, लेकिन आपके पर्सन इतने डिसहार्ट हो चुके हैं, जैसे आप कोई न्यू ऑफर, न्यू पर्सन नहीं देख पा रहे, ऐसे ही आपके पर्सन एक इस रिश्ते में, इस रिश्ते को वापस एक, एक चांस है आपके पार्टनर दे सकते हैं अगर चाहें तो, ठीक है। फाइव ऑफ वैंड्स की एनर्जी है, आपके पर्सन की तरफ से और भी लोगों का इन्वॉल्वमेंट है, लेकिन आपके पर्सन को ऐसा लगता है अगर आपके पार्टनर आपकी तरफ आए बहुत ज़्यादा आर्ग्यूमेंट होगी, बहुत ज़्यादा आप लोग के बीच एक आर्ग्यूमेंट हो जाएगी, ठीक है, बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा हो जाएगा। आपके पर्सन वेट कर रहे हैं आपका, ठीक है, वो अपनी ही जगह खड़े होकर वेट कर रहे हैं, एक सही टाइम का वेट कर रहे हैं। वो जानते हैं सिचुएशन में पोटेंशियल है, वो जानते हैं यहाँ पर बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन वो वेट कर रहे हैं, ठीक है। हम्म। यहाँ पर मुझे आप बहुत ज़्यादा, मतलब कि आप, आपने खुद के, खुद को ब्लॉक कर लिया, आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक है, ठीक है। आप एक, आपके पार्टनर एक सही टाइम का वेट कर रहे हैं एक न्यू बिगनिंग करने के लिए। जो यहाँ पर डिवाइन बार बार सिग्नल दे रहे हैं ना, आपके पर्सन को एक न्यू बिगनिंग यहाँ पर हो सकती है, लेकिन यहाँ पर आपके पर्सन एक सही टाइम का वेट कर रहे हैं, राइट टाइम का वेट कर रहे हैं अपनी तरफ से। और यहाँ मुझे आप बहुत आ, आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक लग रहा है, आपकी लाइफ में न्यू ऑप्शंस आ रहे हैं, न्यू पर्सन आ रहे हैं, आपकी लाइफ में लोग न्यू लोग इंटरेस्ट ले रहे हैं, न्यू लोग कनेक्ट करना चाहते हैं, आपका टाइम चाहते हैं, लेकिन आप आप अपने आप को क्लोज ऑफ करके बैठे हुए हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा आप क्लोज करके क्लोज ऑफ करके बैठे हुए हैं, क्योंकि आपने जिस पर्सन को अपना सोलमेट समझा, जिसके साथ आपका पास्ट कनेक्शन रहा है, उस पर्सन ने बहुत ज़्यादा टॉक्सिक बिहेवियर रखा आपसे, ठीक है। आपके आपकी बहुत ज़्यादा टॉक्सिक, आपका टॉक्सिक एक्सपीरियंस रहा है, जो पास्ट एक्सपीरियंस है वो टॉक्सिक रहा है। आप फ्यूचर में कुछ बेहतर आप सोच ही नहीं पा रहे, आपको लगता ही नहीं है, आपको लगता है सब इंसान एक जैसे होते हैं, सिमिलर एनर्जीज होती है, सिमिलर बिहेवियर्स होते हैं। आप अपनी अपनी स्टेबिलिटी पे वर्क कर रहे हैं, आप आपका सेल्फ फोकस अपनी स्टेबिलिटी पे फोकस है, अपनी ज़ात पे फोकस है, अपने काम पे फोकस है, ठीक है। आपका फोकस अपने ऊपर है, अपनी हाँ बिल्कुल मेंटल स्टेबिलिटी पे, अपने आप को स्टेबल, ग्राउंडेड, एक एक वर्थ एक वर्थ it person बनाना चाहते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा कोल्ड हो चुके हैं, ड्राई हो चुके हैं, जब से आपने जो एक टॉक्सिक कनेक्शन मतलब कि देखा है, आपको ऐसा लगता है इस पर्सन को अपनी गलती का एहसास तक नहीं है, एटलीस्ट ना आए, रिलेशनशिप ना बनाए, एटलीस्ट ये सॉरी बोले, अपनी गलती को एक्सेप्ट करे। ये पर्सन कोल्ड का कोल्ड हुआ हुआ है, कोल्ड नहीं हुआ हुआ, राइट टाइम का वेट कर रहा है, बहुत कॉन्फ्लिक्टेड। इसकी लाइफ में भी ड्रामा हो सकता है, एक पेरेंटियल लाइफ या तो अपनी जो सिबलिंग्स अपनी ज़िंदगी में, पर्सनल लाइफ में भी कोई ड्रामा फेस कर रहा हो सकता है ये पर्सन, ठीक है। स्टॉकिंग चल रही है, जो पर्सन कोल्ड हुआ हुआ है, डिटैच हुआ हुआ है आपसे, ये पर्सन स्टॉक एंड सर्च कर रहा है, आपको देख रहा है कहीं ना कहीं से, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है आप होप लूज करते जा रहे हैं। आपको लगता है इस रिश्ते में अब कुछ नहीं है, बल्कि लव लाइफ में ही कुछ नहीं है, कोई भी इंसान यकीन के काबिल नहीं है, ठीक है। और आपके पार्टनर यहाँ पर अपनी लाइफ के जो मैस है उससे बाहर निकलना चाहते हैं, चाहे वो मेंटली है, चाहे वो फिजिकली कहीं वो बहुत ज़्यादा किसी स्ट्रगल में फंसे हुए हैं, कोई उनकी लाइफ में कॉन्फ्लिक्टेड एनर्जी है, आपके पार्टनर राइट राइट टाइम का वेट कर रहे हैं और आपको कुछ स्टेबल देना चाहते हैं, ठीक है। इस वक्त आपके पार्टनर आपसे डिस्कनेक्ट हुए हैं, ज़रा अपनी लाइफ में वो एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, वो जो भी इनकी ज़िंदगी में चल रहा है उससे निकल कर कुछ न्यू स्टार्ट, एक न्यू फेज की तरफ जाना चाहते हैं, ठीक है। पास्ट की चीज़ों को ख़त्म करना चाहते हैं, आपके पार्टनर चाहते हैं एक न्यू बिगनिंग करना, ठीक है। ये कार्ड ऐसे होना चाहिए थे। जो भी आपके पर्सन की लाइफ में स्ट्रगल स्ट्रगल है ना, वो फैमिली की हो, कास्ट डिफरेंस, रिलीजियस कल्चर की हो, या आपके पर्सन के पर्सनली कुछ इश्यूज हो जो आपसे रिलेट हो, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो, मेंटली कॉन्फ्लिक्टेड एनर्जी हो, या आपके पर्सन आप लोग के बीच कोई आर्ग्यूमेंट हो, कंप्लीटली नेगेटिव चीज़ों को एंड कर कर आपके पार्टनर न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, ठीक है। लेकिन आपके पर्सन को ऐसा लग रहा है आप भी कोल्ड हो चुके हैं, आपका हार्ट चक्र ब्लॉक है, आपने खुद को कोल्ड कर लिया। ये पर्सन आपको देख भी रहा है तो आप अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा कोल्ड अटैच होके चल रहे हैं। आपके पास कुछ खास मतलब कि इस पर्सन के लिए आपके पास अब इमोशंस नहीं है, आप इमोशनल अभी इमोशनली आप इस पर्सन के साथ कनेक्ट नहीं हो रहे, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं अपनी लाइफ को लेकर, अपनी लव लाइफ को लेकर, लोगों को लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं। पहले बहुत ज़्यादा आप केयर फ्री थे, क्लियर कट थे, बहुत ज़्यादा ओपन अप होकर बात कर लेना, इतना प्रैक्टिकल ना सोचना, बहुत ज़्यादा दिल से कनेक्ट रहना, आपका माइंडसेट ऐसा था, ठीक है।
हर्मिट की एनर्जी है, बहुत मतलब कि deep soul searching, deeply deep down ये पर्सन सोच रहा है आपको लेकर, बहुत ज़्यादा डीपली पर्सन एक, एक मतलब कि आप बहुत ज़्यादा डीप सोल सर्चिंग पे साइलेंट हैं, इस पर्सन से कम्युनिकेट नहीं कर रहे, बात नहीं कर रहे, थोड़ा सा कंफ्यूज हैं, उलझे हुए हैं अपनी लाइफ में, अपने माइंड में, फ्यूचर में क्या होगा, नेक्स्ट क्या होगा। ये आपकी एनर्जी है हर्मिट की। खामोश हैं, साइलेंट हैं, सोल सर्चिंग पे हैं, रास्ता ढूंढ रहे हैं, क्लैरिटी की तरफ आना चाहते हैं, ठीक है। मतलब कि अपनी लाइफ में एक न्यू जर्नी स्टार्ट करना चाह रहे हैं, बिल्कुल रिस्क टेकिंग करना चाह रहे हैं, चाहे वो अकेले क्यों ना हो, लेकिन कोई कोई एक न्यू, आप कुछ न्यू चीज़ें अपनी लाइफ में, आप पास्ट की चीज़ों को दोबारा रिपीट नहीं करना चाह रहे, जो पास्ट से आप ख़त्म कर चुके हैं, पास्ट से निकल चुके हैं, आप उससे बाहर आना चाह रहे हैं, ठीक है। आप उससे निकल कर अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाह रहे हैं। आपके पार्टनर आपको कोई मैसेज या टेक्स्ट करना चाह रहे हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा मैसेज टेक्स्ट, क्योंकि आपके पर्सन को ऐसा लग रहा है आप एक रिस्क टेकिंग कर रहे हैं, आप इस सिचुएशन से इमोशनली डिटैच हो चुके हैं, इसका मतलब अब आप यहाँ पर नहीं आएंगे। ये पर्सन आपको कुछ रोकना, मैसेज करना चाह रहा है रोकने के लिए, ये बहुत ज़्यादा सोच रहा है, बहुत ज़्यादा सोच रहा है कंटिन्यूसली। इस पर्सन के माइंड में थॉट्स हैं, ये आपकी तरफ एक्शन ले ले, ठीक है। मतलब कि अपने आप को इन सोचों से, इन थॉटफुल एनर्जी से बाहर निकाले, आपकी तरफ कुछ एक्शन ले और एक सक्सेस, ये पर्सन चाहता है इस रिश्ते में एक सक्सेस हो, ठीक है। एक्शन तो ले, सक्सेस मैनिफेस्ट करता हुआ ये पर्सन ज़रूर दिखाई दे रहा है मुझे, ठीक है। लेकिन ये इमोशनली ओपन अप नहीं हो पा रहा, बहुत ज़्यादा इमोशंस फील कर रहा है, ठीक है, इस टाइम फ्रेम पे। विश फुलफिलमेंट है, ये पर्सन अपनी विशेस के बारे में सोच रहा है। आप जो इस पर्सन की लाइफ में बहुत ज़्यादा विशेस थी ना, आप उनमें से एक विश पर्सन, इसकी विश बन चुके हैं। आप इसकी कंप्लीट, ये पर्सन ये आपको डिज़ायर की तरह देख रहा है, आप भी उनमें से एक विश है, लेकिन इस विश को पूरा करने के लिए कोई एक्शन लेना ज़रूरी है, जो कि ये नहीं ले रहा, ठीक है। इसको पता है एक्शन लेगा तो सक्सेस आएगी, मैनिफेस्ट कर रहा है। इमोशंस ये पर्सन चाह रहा है, इमोशनली ये रिश्ता आपके साथ बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। ये पर्सन अपनी स्टेबिलिटी पे भी काम कर रहा है। मैरिज और कमिटमेंट की बात है तो कुछ स्टेबल और बैलेंस ऑफर देना चाहता है। आप भी इस पर्सन को मैनिफेस्ट कर रहे हैं। यहाँ पर ये रिश्ता, ये पर्सन एक सोलमेट काइंड बाउंड समझता है, आप लोग के बीच एक सोलमेट काइंड रिलेशनशिप है। ये पर्सन आपके साथ फ्यूचर मैनिफेस्ट करना चाह रहा है, बहुत ज़्यादा, मतलब कि एक फ्यूचर, ये एक्शन लेगा आपकी तरफ, ठीक है। आपको लगता है ये पर्सन बहुत ज़्यादा इन एंड आउट करता है, ठीक है, बहुत स्लो पर्सन है आपकी लाइफ में, आपको ऐसा लगता है बहुत ज़्यादा स्लो रही हैं ये चीज़ें, बहुत ज़्यादा स्लोली इसने आपके इमोशंस बेहद डीप हैं, लेकिन बहुत स्लो मूव कर रहा है ये सब कुछ, ठीक है। यहाँ पर कम्युनिकेशन, ये पर्सन कम्युनिकेशन लेकर आ रहा है लेकिन बहुत स्लो है, ठीक है, एक स्लो, इस पर्सन को नहीं पता चीज़ें किस तरीके से होंगी आगे, आगे चीज़ें एक मतलब कि आगे चीज़ें ठीक होंगी या नहीं होंगी आप दोनों के बीच, ठीक है। लेकिन ये कम्युनिकेशन लेकर आ रहा है, बहुत स्लो है, ठीक है। ये पर्सन कम्युनिकेट करना चाहता है आपसे, लेकिन वही बात है, एक पता है क्या, एक कॉन्फिडेंस मिसिंग है, इतना कुछ मैस क्रिएट हो चुका है, इस ख़त्म हुई हुई रिश्ते पे कॉन्फिडेंस आना, जैसे आपके एक टूटे हुए इमोशंस पे आपने जिन लोगों को, जैसे लोगों को एक्सपीरियंस करा, जैसे आप न्यू पर्सन भी ढूंढ रहे हैं, आप पास वाले को नहीं लाना चाहते, जो लोग न्यू भी ढूंढ रहे हैं उनके अंदर इतना कॉन्फिडेंस नहीं है कि वो न्यू पर्सन को चांस दे सकें, जो वो किसी और के लिए अपने आप को ओपन अप कर सकें, किसी और के साथ अपने इमोशंस को कनेक्ट कर सकें, किसी और के साथ अपना टाइम स्पेंड कर सकें, किसी और के साथ वो वो एक लविंग, एक केयरिंग कनेक्शन को फील कर सकें या ट्रस्ट कर सकें। आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक हो चुका है किसी न्यू पर्सन के लिए। पास्ट मतलब कि आपको एक एक पता है ब्लॉकेजेस क्यों आती है, एटलीस्ट पास्ट वाला अपॉलोजी करे, ठीक है, हाँ अपनी गलती को एक्सेप्ट करे। आपको लगता है पास्ट वाले में के अंदर एक ऐसा भी रिग्रेट नहीं है वो अपनी गलती को एक्सेप्ट करे, सही है वो रिश्ता नहीं चाहता, एटलीस्ट वो माफ़ी तो मांगे जो उसने उसके आपके साथ बिहेवियर रखा, ठीक है, वो खुद गलत था। ये पर्सन आपके साथ किसी स्टेबिलिटी को लेकर, सेलिब्रेशन को लेकर बात करना चाहता है, ये अपने फैमिली में, फैमिली फिगर में कहीं ना कहीं बात कर रहा है, कोई न्यू फेज स्टार्ट करना चाहता है भाई, ये कुछ स्टेबिलिटी, बिल्कुल इस पर्सन को इस साइकिल को दोबारा रीस्टार्ट करना है, ठीक है। ये आपके लिए कुछ solid solid death and rebirth, ये इस रिश्ते को वापस स्टार्ट करेगा पर्सन। जो भी पर्सन जिससे भी डील कर रहे हैं उसके माइंड में है इस कनेक्शन को दोबारा एक रीबर्थ की तरफ लेकर जाना, ठीक है। ये पर्सन एक रीस्टार्ट चाहता है इस रिश्ते में, लेकिन जगल कर रहा है, इसको कन्फ्यूजन है, इसको नहीं पता कि किस टाइम पे क्या राइट टाइम होगा, लेकिन इसको इतना पता है डेस्टिनी इसको ये रिश्ता वापस देगी, डेस्टिनी ये पर्सन इस रिश्ते पे वर्क करेगा, आपको कुछ स्टेबल और ग्राउंडेड देगा, ठीक है, मतलब कि कुछ स्टेबल देना चाह रहा है फैमिली रिलेटेड। ये आपके साथ ड्रीम देख रहा है टेन ऑफ कप्स के, ये रीबर्थ तो करना चाहता है लेकिन मैरिज और कमिटमेंट, ठीक है। ये जो भी इस रिलेशनशिप की प्रॉब्लम्स हैं उनसे उनको फेस करने के लिए, फाइट करने के लिए तैयार है, इस रिश्ते पे वर्क करने के लिए तैयार है। इस पर्सन को पता है यहाँ पर हार्ड वर्क करना पड़ेगा, बहुत कुछ होल्ड बैक करे बैठा है, ठीक है। ये कुछ कर रहा है बैक ऑफ द स्टोरी लेकिन आपको बता नहीं रहा है। इसने पास में बहुत कुछ नेगेटिव करा है इस रिश्ते में, ठीक है, कुछ ना कुछ किया है, लेकिन अब ये बैलेंस करना चाह रहा है। ये कन्फ्यूजन ये कन्फ्यूजन ख़त्म करके आप दोनों के बीच बैलेंस लेकर आना चाह रहा है, एक बैलेंस क्रिएट करना चाह रहा है ये पर्सन, ठीक है। भी एक तो मतलब कि एक जो आप लोग के बीच जो आप लोग की जो एक रोमांटिक लाइफ में चल रहा है ना, एक स्ट्रगल चल रही है। आपके पर्सन एक तो अपनी लाइफ में किसी किसी फैमिली ड्रामा से भी डील कर रहे हैं, ठीक है, कोई ना कोई ड्रामा है जो ये फेस कर रहे हैं। आप लोग के बीच रिलीजियस, कास्ट डिफरेंसेस कुछ भी हो सकता है, ठीक है, लैंग्वेजेस डिफरेंस हो सकता है या एज डिफरेंस हो सकता है। इस पर्सन को उधर भी फेस करना है, ठीक है, लेकिन ये पर्सन इतना करेज भी गैदर नहीं कर पा रहा कि आपकी तरफ एक कॉन्फिडेंस लाकर आपके साथ कनेक्ट कर सके। लेकिन एक इस पर्सन को यह है आपके साथ कुछ मैरिज स्टेबल किया जाए, मतलब कि आपको कुछ फिर आया जाए तो कम्प्लीटली एक सॉलिड ऑफर किया जाए, सॉलिड आपको कुछ दिया जाए, मतलब कि मैरिज और कमिटमेंट से रिलेटेड आपको कुछ ऑफर दे दी जाए, ठीक है। ये पर्सन के माइंड में ये चल रहा है।
आप मुझे होपफुल नहीं नज़र आ रहे, आपको ऐसा लग रहा है आप बहुत ज़्यादा ब्लॉक हो चुके हैं। इवन के इस पर्सन के साथ भी इमोशंस के लिए, किसी न्यू पर्सन के साथ भी आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक हो चुका है। आप इमोशनली कुछ फील नहीं कर पा रहे, आपके अंदर वो एक, एक मतलब कि एक लविंग लवी डवी एनर्जी, वो बहुत ज़्यादा सेंटी हो जाना, बहुत ज़्यादा एक पैशनेटिव हो जाना, बहुत ज़्यादा स्पार्क और एक थ्रिल, एक रिलेशनशिप में चीज़ होती है ना, वो सब रिमूव हो चुकी है, ठीक है। वो टाइम ही एक ख़त्म हो चुका है। उस टाइम में जैसे उस टाइम को वापस लाना आपकी लाइफ में बहुत मुश्किल हो रहा है। वो एहसासात को, वो फीलिंग्स को फील करना, वो एक एक्साइटमेंट रखना, वो वेट करना, वो क्रेव करना, वो नहीं हो पा रहा आपसे, ठीक है। आप यहाँ पर बहुत दिल से कनेक्टेड थे इस रिश्ते में, आप जो कुछ भी कर रहे थे बहुत ज़्यादा दिल से कर रहे थे। अच्छी देखते हैं फ्यूचर क्या है। मतलब कि यहाँ पर ये जो सेपरेशन है ये आपको एट the end कुछ कुछ यहाँ पर बहुत ज़्यादा आउटकम इसका मीनिंगफुल हो सकता है, मुझे ये समझ में आ रहा है। जो भी आप लोग की प्रेजेंट एनर्जी है, प्रेजेंट टाइम पे जो आप लोग के चल रहा है, ये कुछ न्यू बिगनिंग ला सकता है, बिल्कुल। और फिर एक न्यू स्टार्ट, ठीक है, एक न्यू बिगनिंग हो सकती है, एक न्यू स्टार्ट हो सकता है इस रिश्ते में। थिंकिंग, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हैं इस रिलेशनशिप के एंडिंग के बाद, आपके पार्टनर भी और आप भी बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, ठीक है। यंग खास तौर पे आपके पर्सन मैस्कुलाइन एनर्जी बहुत ज़्यादा सोच रही है इस कनेक्शन की एंडिंग को लेकर, ठीक है। वाई मतलब कि आपके पर्सन ज़रा इस कनेक्शन को समझने में लगे हुए, वाई सवाल कर रहे हैं, क्यों दुख हो रहा है जब इस रिश्ते को छोड़ना ही तो चाहते थे आपके पर्सन, क्यों अपसेट हैं, क्यों आपके पर्सन को गिल्ट फील हो रहा है, क्यों आपके पर्सन तन्हा फील कर रहे हैं, वाई, ठीक है। अनफिनिश्ड सिम्फनी, कुछ भी अभी बाकी है, अनफिनिश्ड सिम्फनी, ये ख़त्म नहीं हुई है स्टोरी, ठीक है। नेवर एंडिंग स्टोरी, देखिए अभी ख़त्म नहीं हुई है स्टोरी, अनफिनिश्ड सिम्फनी, कुछ अभी बाकी है यहाँ पे। मिल्क एंड हनी, अब जितने भी स्ट्रेसफुल टाइम था आपने इस रिश्ते का देख लिया, ठीक है, अब कुछ बेहतर होने वाला है। मैसेज इन अ बॉटल, कोई मैसेज रिसीव हो सकता है आपको इस पर्सन की तरफ से, ठीक है। फिफ्टी वन वन फिफ वन फाइव, ये आपको नंबर दिख रहा हो सकता है, फिफ्टी वन और वन फाइव, ठीक है। ये एंजल नंबर हो सकता है जो किसी को दिख रहा है। लास्ट मैसेज, ऑब्जर्वर, ये पर्सन ऑब्जर्व कर रहा है दूर से बैठकर, ऑब्जर्वर, आप भी कहीं ना कहीं से ऑब्जर्व कर रहे हो सकते हैं इस पर्सन को। टाइम फॉर अ नैप, ये नैप का टाइम है, थोड़ा सा थिंकिंग का टाइम है, थोड़ा सा चीज़ों को चॉप फुट, एक क्लैरिटी का टाइम है, मतलब कि मेंटली क्लियर होना। आपके पर्सन क्लियरिटी चाह रहे हैं आप, ठीक है, आपके पर्सन को चाहिए क्या और क्यों दुख में है, वो क्यों मिस कर रहे हैं, वो क्यों नहीं चाहते आप इसकी ज़िंदगी से जाएँ, वजह क्या है, रीज़न क्या है। अब अपने आप को सवाल और जवाब, उसके बाद फिर इससे रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है उनको फेस करना, अगर यहाँ पर स्टेबिलिटी चाहिए तो उसके लिए एफर्ट करना। तो आपके पर्सन यहाँ पर काम कर रहे हैं और आपके जो ब्लॉकेजेस हैं आपको उनको हील करने पे काम करना पड़ेगा, वरना ये पर्सन आएगा और आप बहुत रिजिड हुए हुए होंगे आप, और बहुत ज़्यादा आप, आप लोग के बीच आर्ग्यूमेंट हो जाएगी पास्ट से रिलेटेड। तो पास्ट की बात तो करनी नहीं है, ठीक है, पास्ट को डिस्कस ही नहीं करना है।
और फिर सेकंड एक ओवर थिंकिंग चल रही है, पता नहीं स्टार्ट होगा या नहीं होगा। आपके पर्सन भी ये चीज़ सोच रहे हैं, लेकिन आपके पर्सन का इंटरेस्ट बढ़ता जा रहा है, इंटरेस्ट डेवलप हो रहा है। जितना जितना ये पर्सन मिस करता जा रहा है, जितना इसकी फीलिंग्स ओवरफ्लो होती जा रही हैं टाइम टू टाइम, उस हिसाब से यहाँ पर कुछ मैसेज और टेक्स्ट आपको देखने को मिल सकता है इस पर्सन की तरफ से। मतलब कि जितनी इसकी फीलिंग्स एक एक लेवल क्रॉस कर रही हैं, उतना इस पर्सन का इंटरेस्ट, इस पर्सन को एक मतलब कि वाज़े तौर पे क्लैरिटी मिल रही है आपसे क्या चाह रहा है, ठीक है। टाइम टू टाइम मिल रही है। ये सब चीज़ें चल तो रही हैं इसकी लाइफ में, किसी से बात भी कर रहा है आपके बारे में, अगर कोई प्रॉब्लम है आप लोग के बीच, कोई डिफरेंसेस हैं, अगर कोई स्टेबिलिटी को लेकर, फ्यूचर स्टेबिलिटी को लेकर, फाइनेंस को लेकर, वो भी सॉल्व कर रहा है, क्योंकि अल्टीमेटली इसको मैरिज करनी है। मतलब कि इसको लग रहा है फैमिली किसी और से भी तो कराना चाहती थी, आपसे करी जा सकती है मैरिज। जब आप एक अच्छे परफेक्ट पर्सन हैं, जब आप इस पर्सन के साथ इतना एक आप लोगों की अच्छी बनती है, आप फ्यूचर क्यों नहीं एक साथ देख सकते, इस पर्सन के माइंड में चल रहा है। और आप थोड़े से जो है ना रोमांटिक लाइफ से अपने आप को मतलब कि प्रोटेक्ट करते हुए नजर आ रहे हैं, अपने हार्ट चक्र को लोगों से प्रोटेक्ट कर रहे हैं। आपको लग रहा है कोई भी तोड़ देगा आपका दिल, आप डरते हुए नजर आ रहे हैं कि आपको आप आप निकल चुके हैं फिजिकली इस रिश्ते से, लेकिन आप आपका जो एक आपको जो फ्लैशबैक आ रहे हैं, जो पास्ट है आपका, वो वही है। आप एनर्जेटिकली कम्प्लीटली उस रिश्ते से बाहर नहीं आए, आपकी एनर्जीज में अभी भी वो वो भी अभी भी वो रिश्ता पास्ट वाला एग्जिस्ट, मतलब कि वो भी अभी भी है, ठीक है, वो भी अभी आपकी एनर्जी में, एनर्जी फील्ड में वो रिश्ता दिखता है, ठीक है। तो मतलब कि आप आप कहीं ना कहीं आपके अंदर वुंड है, वुंडेड हैं आप, ठीक है। आपको अपने आप को हील करें, आप वुंडेड हैं, आपको पेन है, हील करें आप खुद को, बहुत ज़्यादा मत सोचें, ठीक है। चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी, जो हुआ वो अच्छे के लिए हुआ। इस रीडिंग को यहीं पर रखूँगी। रीडिंग अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। एनर्जी एक्सचेंज के लिए लाइक का बटन दबाना मत भूलना, INSTAGRAM को फॉलो करें। Thank you.